बहुत समय पहले एक छोटे से गांव में एक किसान रहता था जिसका नाम रमेश था। वह गरीब था, लेकिन दिल से बहुत अच्छा और मेहनती था। उसके पास थोड़ी सी जमीन थी जिस पर वह अपने परिवार का पालन पोषण करता था। वह हर दिन सुबह जल्दी उठता और खेतों में काम करता, चाहे मौसम कैसा भी हो। एक साल गांव में बहुत सूखा पड़ा। पानी की कमी के कारण फसलें खराब होने लगीं। रमेश की भी फसल बर्बाद हो गई और वह बहुत परेशान हो गया। लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने सोचा, अगर मैं मेहनत करता रहा तो किसी न किसी तरीके से हालात बदलेंगे। रमेश ने एक दिन सोचा कि वह अपने खेत को और भी अच्छे तरीके से काम में लाएगा। उसने खेत में एक छोटा सा तालाब खुदवाया ताकि बारिश का पानी जमा हो सके और वह अपने खेतों की सिंचाई कर सके। गांव के लोग यह देखकर हैरान हो गए कि रमेश, जो पहले गरीब था, अब अपनी मेहनत से पानी की कमी को दूर कर रहा था। वह अपनी जमीन पर और मेहनत करने लगा और धीरे-धीरे उसका खेत फिर से हरा भरा हो गया। उसकी मेहनत का परिणाम यह हुआ कि उसकी फसल अच्छी हुई और अब उसे पहले से भी ज्यादा पैदावार मिलने लगी।